नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, हमारे प्रधानमंत्री जी का Leh दौरा क्या सच में बहुत कुछ बड़ा होने वाला है, ऐसा संकेत दे रहा है? क्योंकि दोस्तों, Leh दौरा के बाद प्रधानमंत्री जी ने हमारे राष्ट्रपति जी से मिले और उसी के साथ मीटिंग किया। ये एक बहुत सकारात्मक चीज़ है, क्योंकि अगर हमारे प्रधानमंत्री जी का जो बॉडी लैंग्वेज है, उन्होंने ले जाकर जिस तरह से चीन के ऊपर हावी हुआ था, उसको देखते हुए मेरे को लग रहा है कि हमारे मोदी जी बहुत बड़ा प्लान कुछ बना रहा है और उसके एक्शन में भी आने का उम्मीद पूरी तरह से बन गया है। दोस्तों, हमारे प्रधानमंत्री जी का जो स्ट्रेटजी है और उसका जो करनी और कहनी में जो अंतर है वो भी बहुत ही कम है, क्योंकि आप देखेंगे उन्होंने पहले जो बोला है उसको वो पूरी तरह से करने की कोशिश बहुत अच्छी तरह से किया है। इसीलिए दोस्तों, और भारत का आज अभी जो कूटनीतिक चाल है चीन को लेकर, ये बहुत कुछ दर्शाता है। दोस्तों, आज तक इंडिया का जितना भी लोग है वो आज तक क्या समझते थे, india china के तुलना में बहुत ही कमज़ोर है, वो china का बहुत शक्ति है, पावर है, इसीलिए इंडिया कुछ नहीं कर सकता। इसी तरह का एक वातावरण तैयार किया गया था आज तक। लेकिन देखिए दोस्तों, अगर हमारे प्रधानमंत्री जी का जो समयकाल है 2014 से 14 से लेकर आज तक, आप देखेंगे ये टोटल जो नैरेटिव है, ह्यूमन जो साइकोलॉजी है इंडिया का, वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज होते जा रही है। आज हम लोग साइकोलॉजिकली भी समझते हैं नहीं, इंडिया ज़्यादा कमज़ोर नहीं है। इसी बात को अगर मैं कैसे समझाऊं आपको कि ये बहुत बड़ी चीज़ है एक प्रधानमंत्री के लिए, जो देश का आम जनता का विश्वास इसी तरह से जीत सके। और दोस्तों, अब ये भी शायद फॉलो किया है, 2014 से पहले हमारा कूटनीतिक जो स्थिति था वो किस तरह लड़खड़ाया जाता था विश्व के सामने, लेकिन आज देखिए तो कूटनीतिक जो स्थिति है, इंडिया शायद लीडिंग पोजीशन में चला आया है। ये किसके कारण हुआ है, ये भी हम लोगों को सोचना पड़ेगा। कोई पॉलिटिकल आदमी तो मैं नहीं हूँ, लेकिन ये ज़रूर समझ सकता हूँ कि हमारे प्रधानमंत्री जी का ये कारनामा कोई कम नहीं है, ये बहुत ही हाई लेवल का कारनामा है। तो दोस्तों, आप अगर इंडिया का पूरा डिफेंस का जो तैयारी है china को लेकर, ये तो आप खुद ही देख सकते हैं कि पूरी तरह से LAC पे टोटल लाइन ऑफ कंट्रोल में जिस तरह से हमारे सोल्जर को डिप्लॉय किया गया और हमारे आर्म्स, वेपन्स, हैवी आर्टिलरी सबको तैनात किया, ये दर्शाता है इंडिया का बॉडी लैंग्वेज क्या है। लगभग हम मान सकते हैं एक छोटी सी चिंगारी बहुत बड़ा रूप ले सकता है। अगर china किसी भी तरह से कोई भी गलती अब दोबारा से करे तो इंडिया पूरी तरह से तैयार बैठा हुआ है। और अंडमान निकोबार में जो तैयारी इंडिया ने शुरू किया है वो इमरजेंसी तैयारी के चल रहा है बहुत जोर जोर से। और ये स्ट्रेटेजिकली भी बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो मालाक्का स्ट्रेट है उधर से लगभग आप मान सकते हैं एक लाख तक साल में जहाज आना जाना है लगभग सभी देशों का। तो इसमें china का तो ज़्यादा है। अगर ये मालाक्का स्ट्रेट ठीक तरह से हम लोग ब्लॉक कर सके तो उसका बहुत फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो जाएगा, जो उसके लिए बहुत चिंताजनक परिस्थिति होगी। और उसके साथ साथ वो ऑस्ट्रेलिया के साथ जो इंडिया का डील हुआ है उसी के मुताबिक मालाक्का स्ट्रेट के इधर ऑस्ट्रेलिया के लगभग पास से ही वो फिर इंडियन ओशन में घुस जाता था। इसी के मुताबिक देखते हुए इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ जो डील किया, इससे भी काउंटर करने में बड़ा आसानी होगा china को। मतलब china को काउंटर करने के लिए हमारे बहुत आसानी होगी। तो दोस्तों इसके बाद अब जापान की तरफ से भी देखें तो आप फॉलो कर सकते हैं इंडिया और जापान का भी जो सीक्रेट डील होने जा रहा है वह भी स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये जापान के साथ भी ये सीक्रेट डील हो गया तो हमारी तरफ से और जापान की तरफ से भी एक बहुत अच्छा जवाब होगा china के लिए। और इधर जिस तरह से अमेरिका इंडिया के फेवर में आया है, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। अब देखेंगे इंडिया को शायद संभालने के लिए उनका जो जहाज है वो भेज देना एक बहुत बड़ी चीज़ है। और एशिया में लगभग आसपास उसका सोल्जर डिप्लॉयमेंट ये बहुत बड़ी चीज़ दर्शाता है। और उधर south China sea में अमेरिका जो वॉर गेम चला रहा है वो भी china के लिए बहुत भयानक स्थिति पैदा कर सकती है। क्योंकि दोस्तों आप बिल्कुल समझ सकते हैं जिधर पे china वो वॉर प्रैक्टिस कर रहा है उसके ठीक बगल में अगर कोई देश, दूसरा देश सामने वॉर प्रैक्टिस करे और वो कुछ ना बोले, पूरा चुप्पी सधे हुए है, इसका मतलब क्या है? उसका इतना पावर है तो वो कूदे ना, अमेरिका को कुछ बोले, लेकिन वो बोल नहीं सकते। इसी तरह आज का सिचुएशन बन गया है। और उधर Iran का जो परमाणु ठिकाना है, Israel ने बहुत बुरी तरह से हमला किया है। बुरी तरह इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि Iran का लगभग यूरेनियम का जो भंडार है वो बहुत बड़ा क्षति उनका हो गया है। और आप लगभग समझ सकते हैं एफ थर्टी फाइव प्लेन से वो किया गया है, तो एक देश में एक प्लेन घुसा, ईरान का भनक तक भी नहीं लगा और इधर वो मार के चला आया कितनी आसानी से। ये बात तो बहुत ही स्किल्ड पायलट के द्वारा किया गया है, ये तो बिल्कुल सही बात है। तो इतना बड़ा हमला हो गया है तुम्हारे देश में और तुम चुप्पी सधे हुए थे किस लिए? हाँ, आज आप मान रहे हैं कि वो हमला हुआ है और किसने किया है ये भी वो जानता है, ठीक है, जानता है, लेकिन वो क्यों क्यों हमला किया है और उसके पहले ये क्यों ऐसा काम किया है Israel ने, ये भी तो जानना जरूरी है। लगभग सुनने में जो आ रहा है, लगभग एक डेढ़ मास पहले ईरान ने Israel के जो वाटर प्लान है उस वाटर प्लान में उन्होंने साइबर अटैक किया था। लगभग एकदम पूरा फाइनल होने के वक्त Israel के जो सर ने उन्हें रोक दिया और ईरान कुछ नहीं कर सके। लेकिन ये बात तो ठीक नहीं है ना। और इधर देखिए, ये Israel और ईरान का बीच जो हुआ, इसके द्वारा आप ये भी मान सकते हैं एक और फ्रंट खुल गया है थर्ड वर्ल्ड वॉर लगने की, क्योंकि इधर पे लद्दाख में एक फ्रंट खुला हुआ है इंडिया के साथ, उधर south China sea में अमेरिका और उधर फिलीपींस, वियतनाम, जापान, उन लोगों के साथ एक फ्रंट खुला हुआ है और इधर एक और फ्रंट खुल गया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो दोस्तों, ये स्थिति जो चल रहा है ये बहुत ही खराब होने वाला है, ये आप मान के चल सकते हैं। अगर सच में ये युद्ध हुआ तो बहुत बड़ा रूप ले सकता है और china पूरी तरह से बर्बाद हो सकते हैं। ये भी मैं पहले ही बोला था, आज भी बोल रहा हूँ। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।